Hello guys, welcome to my channel. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि sbi clerk का फॉर्म आ चुका है और इसमें फॉर्म अप्लाई होना भी स्टार्ट हो चुका है। सत्रह मई तक लास्ट डेट है। तो इसमें से बहुत लोग जानना चाहते होंगे कि क्या sbi clerk का एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा, क्योंकि कोरोना का भी केस बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। वैसे फ़िलहाल अभी एट प्रेजेंट तो कोरोना के केसेस थोड़े बहुत कम हो रहे हैं, लेकिन पहले केसेस बहुत ज़्यादा थे। तो इस बीच अभी लॉकडाउन, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि लॉकडाउन चल रहा है, तो क्या एग्ज़ाम का जो शेड्यूल डेट है वो आगे एक्सटेंड होगा या नहीं होगा, ये तो बहुत लोग जा, जानना चाहते होंगे। तो इसमें गाइज आपका डाउट क्लियर कर देना चाहता हूँ आप, आपका कि अभी तो जैसे कि लॉकडाउन चल रहा है, लेकिन इसका मोस्ट मोस्टली आप मोस्ट प्रोबेबली जानिए कि इसका एग्ज़ाम जून तक हो जाना चाहिए, जून लास्ट तक हो जाना चाहिए, क्योंकि एसबीआई काफ़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसमें एग्ज़ाम को कैंसिल करने का बहुत ही कम चांस लग रहा है। जैसा कि आप लोग अभी जानते हैं कि एसबीआई फार्मासिस्ट का भी एडमिट कार्ड आ चुका है, तेईस मई को उसका एग्ज़ाम है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो एग्ज़ाम कैंसिल होने का संभावना बहुत कम ही है। ऐसा केस तो पिछले साल भी क्रिएट हुआ था कि कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा थे, तो लॉकडाउन भी लगा हुआ था, तो लोग सोच रहे थे कि एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा या आगे एक्सटेंड होगा, फिर भी एग्ज़ाम हुआ ही था। पर इस साल का सिचुएशन थोड़ा डिफरेंट है पिछले साल के कंपेयर में, क्योंकि इस साल कोरोना के केसेस थोड़े ज़्यादा हैं ज़्यादा हैं और मतलब केसेस थोड़े ज़्यादा ख़तरनाक भी हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो एग्ज़ाम वैसे ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से अगर देखा जाए तो एग्ज़ाम कंडक्ट होना चाहिए, लेकिन अगर कोरोना के केसेस को अगर हम लोग देखें तो उस हिसाब से एग्ज़ाम का डेट आगे एक्सटेंड होना चाहिए। पर गाइज़ आप लोग अपने स्टडी को कभी भी बीच में मतलब वीक नहीं होने दीजिएगा, कभी स्टडी छोड़िए मत, आप लोग स्टडी कंटिन्यू करते रहें, क्योंकि उससे ये होगा कि एग्ज़ाम तो खैर फॉर्म अगर भरा जा चुका है तो एग्ज़ाम तो कभी भी ज़रूर ही होगा। तो आप लोग अपना अपना स्टडी अगर कंटिन्यू रखते हैं तो आपका परफॉर्मेंस आगे अगर एग्ज़ाम कभी भी एक्सटेंड होता है तो उसमें आपका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहेगा। और जो लोग अभी <clears throat> बैठे हुए हैं, अभी स्टडी नहीं कर रहे हैं, उनके लिए आगे जाकर काफ़ी ज़्यादा वो एक तरह से कहिए तो एक बोझ ही बनता चला जाएगा उनके ऊपर। तो आपको अपनी स्टडी को नहीं रोकना है, अपने स्टडी को आप लोग को कंटिन्यू करते रहना है। अब एग्ज़ाम में भी हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, ये तो ना मैं जान रहा हूँ ना आप जान रहे हैं। मैं ये वीडियो आप लोग के लिए खास इसलिए इस मकसद से लेके आया हूँ क्योंकि मैं आप लोग को मोटिवेट करना चाहता हूँ कि नहीं, हाँ आप लोग पढ़िए। तो आप लोग का पढ़ना गाइज बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग स्टडी नहीं कीजिएगा तो ये आपके ऊपर एक तरह से बोझ ही बनता चला जाएगा और एग्ज़ाम कब हो जाए इसकी इससे ये कोई नहीं जानता।
पर एक बात तय है कि एग्ज़ाम होगा तो ज़रूर, चाहे वो जून में हो, जुलाई में हो या अगस्त में हो, तो एग्ज़ाम तो होगा ज़रूर। तो ज़्यादा टाइम तो है नहीं, मे बी जून लास्ट तक हो या जुलाई जाए। कोरोना के केसेस कम तो कम तो होंगे, जैसे अभी वैक्सीन वैक्सीनेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है तो केसेस कम तो होंगे, लेकिन कब तक होंगे इस ये तो अभी कोई नहीं जान सकता, कोई भी नहीं कह रहा है अभी कि कब तक ये केसेस कम होंगे। तो आप लोग अपनी स्टडी कंटिन्यू रखिए। और <clears throat> जहाँ तक सवाल है एग्ज़ाम नहीं होने का, तो देखिए फार्मासिस्ट का भी अभी एडमिट कार्ड आ गया है, तो एट एनी पॉइंट किसी भी समय इसका भी एडमिट कार्ड आ सकता है, तो इसका भी एडमिट कार्ड कभी भी आ सकता है। तो आप लोग अपना स्टडी छोड़े बिल्कुल भी ना और स्टडी को कंटिन्यू रखें, क्योंकि अगर आप लोग स्टडी अपना कंटिन्यू नहीं रखिएगा तो फिर आगे जाके वो आपके ऊपर एक बर्डन ही क्रिएट होता चला जाएगा। So thank you guys for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, और कोई भी क्वेरी हो अगर आपका तो कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। So thank you guys.